Hello students, sorry for inconvenience. मैंने आपको कुछ दिन पहले bronchial asthma पढ़ाया था, बट उसमें पैथोफिजियोलॉजी तक ही बताया था और ये बात मेरे माइंड से निकल गई थी। तो आज मैं इसके आगे का आपको बताऊंगा। अगर आपने इसके पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो मैं ऊपर इसका लिंक शेयर कर देता हूँ स्क्रीन पे, तो आप पहले उस वीडियो को देख लीजिए। आज की वीडियो में हम bronchial asthma के साइन सिम्टम्स की बात करेंगे। तो जनरली आपको asthma के बारे में पता होगा कि एक क्रोनिक लंग डिजीज़ होती है जिसमें जो ब्रोंक्यूल्स होते हैं उनमें इन्फ्लामेशन की कंडीशन रहती है। दूसरा, इस वजह से पर्सन को क्या होता है, सांस लेने में दिक्कत होती है, ठीक है। और इसकी जो कॉमन कॉज होती है वो होती है एलर्जी, यानी मोस्टली asthma एलर्जी की वजह से कॉज होता है। तो चलिए अब हम साइन एंड सिम्टम्स की बात करते हैं। तो इसमें फर्स्ट वन जो सिम्टम देखने को मिलेगा वो होगा कफिंग, यानी पर्सन को कफिंग की शिकायत रहेगी, बार बार खांसी आएगी। दूसरा, विजिंग साउंड की कंडीशन देखने को मिलेगी, क्योंकि जो ब्रोंक्यूल्स हैं या जो एयरवे है वो नेरो हो रखे हैं इन्फ्लामेशन की वजह से, उनमें म्यूकस का कलेक्शन हो रखा है, जिस वजह से जब भी पर्सन सांस लेगा तो वीजिंग साउंड प्रोड्यूस होगा। इसके बाद और क्या सिम्टम देखने को मिल सकते हैं, चेस्ट टाइटनेस, यानी कि पर्सन के चेस्ट में हेवीनेस फील होगी। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि वहाँ इन्फ्लामेशन हो रखा है और म्यूकस का कलेक्शन हो रखा है। इसके बाद और क्या सिम्टम देखने को मिलेगा, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, यानी पर्सन को सांस लेने में प्रॉब्लम होगी, गैस एक्सचेंज नॉर्मली नहीं हो पा रहा, ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही है, इस वजह से पर्सन की ब्रीथिंग रेट क्या होगी, इंक्रीज हो जाएगी और पर्सन जल्दी जल्दी सांस लेगा। इसके बाद और क्या सिम्टम देखने को मिलेगा, एक्सेसिव म्यूकस प्रोडक्शन। जैसा कि मैंने आपको बताया इसमें म्यूकस का प्रोडक्शन बढ़ जाता है, तो यहाँ पे भी क्या होगा, म्यूकस का प्रोडक्शन इंक्रीज हो जाएगा। इसके अलावा और अदर सिम्टम्स क्या देखने को मिल सकते हैं इसमें, रेस्टलेसनेस, यानी पर्सन को बेचैनी रहेगी, उसको रेस्ट नहीं मिल पाएगा। ऐसा क्यों हो रहा है कि पर्सन को ऑक्सीजन नहीं मिल रही है, ओके। दूसरा इसमें क्या देखने को मिलेगा, डाइफोरेसिस, यानी एक्सेसिव स्वेटिंग, पर्सन को ज़्यादा पसीने आएगा, स्वेटिंग होएगी, ओके। और क्या सिम्टम देखने को मिल सकता है, साइनोसिस। साइनोस की कंडीशन क्यों होगी, क्योंकि ऑक्सीजन प्रॉपर मात्रा में पर्सन को नहीं मिल पा रही, इस वजह से पर्सन की जो है बॉडी में ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, जिस वजह से क्या कंडीशन देखने को मिलेगी, साइनोसिस। और क्या देखने को मिलेगा, मेंटल कंफ्यूजन, यानी पर्सन को कंफ्यूजन रहेगी मेंटली, ओके। और इसके अलावा और क्या सिम्टम देखने को मिल सकते हैं, लाइक हाइपोक्सीमिया। हाइपोक्सीमिया क्या होता है, ब्लड में ऑक्सीजन की कमी। अगर ब्लड में ऑक्सीजन की कमी होगी तो हाइपोक्सिया होगा, यानी टिश्यूज में ऑक्सीजन की कमी होगी। देन उसके बाद साइनोसिस की कंडीशन एराइज होएगी, यानी bluish discolouration of skin, okay. ये टर्म एक दूसरे से कोरिलेटेड है।
नेक्स्ट इसके बाद और क्या देखने को मिल सकता है, फैटिग, यानी कि पर्सन की जो है टिश्यूज़ मसल्स को नॉर्मली ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही, इसलिए पर्सन की जो मसल्स में फैटिगनेस हो जाएगी, उसको कमजोरी रहेगी। ओके, नेक्स्ट उसके बाद और क्या सिम्टम देखने को मिल सकता है, डिफ़िकल्टी इन टॉकिंग और वॉकिंग। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि पर्सन को प्रॉपरली ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही है टिश्यूज़ लेयर को, तो इस वजह से क्या होगा, पर्सन को चलने बोलने में दिक्कत होगी क्योंकि उसको ऑक्सीजन नहीं मिल रही है। ओके, सो ये इसके सिम्टम्स हो गए। नेक्स्ट इसके बाद बात करें इसके डायग्नोसिस की, तो इसमें फर्स्ट वन हिस्ट्री कलेक्ट करेंगे पेशेंट से, जो भी इसकी प्रेजेंट हिस्ट्री है, पास्ट हिस्ट्री है, मेडिकल हिस्ट्री है या फैमिली हिस्ट्री है, ये अपन कलेक्ट करेंगे। उसके बाद इसका फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे पेशेंट का, तो इसमें पर्सन के जो ऑब्जर्वेशन करेंगे। दूसरा पर्सन से जो है हिस्ट्री मतलब जो है सब्जेक्टिव जो डाटा है वो कलेक्ट करेंगे, ताकि उससे जो भी पेशेंट अपनी प्रॉब्लम्स को बताएगा वो बोलेगा कि मेरे को सांस लेने में दिक्कत हो रही है, मैं जब भी कोई काम करता हूँ तो मेरे को वीकनेस फील होती है। तो ये किसके लक्षण है कि पर्सन को ब्रीथिंग प्रॉब्लम है। ओके, नेक्स्ट डायग्नोसिस है स्पायरोमेट्री। इस टेस्ट में एक डिवाइस यूज़ किया जाता है जिसको बोलते हैं स्पायरोमीटर। इस डिवाइस के थ्रू ये डिटेक्ट किया जाता है कि पर्सन कितनी एयर नॉर्मली एक्सहेल कर पा रहा है। तो इस टेस्ट को एक तो मेडिकेशंस देने से पहले करते हैं और एक मेडिकेशंस देने के बाद करते हैं। ओके, तो इससे ये आइडेंटिफाई किया जाता है कि पर्सन कितनी मतलब एयर एक्सहेल कर पा रहा है। अगर मान लो मेडिकेशन देने से पहले पर्सन नॉर्मली एयर एक्सहेल नहीं कर पा रहा है और अगर मेडिकेशन देने के बाद एक्सहेल कर पा रहा है, मतलब सुधार हो रहा है, इसका मतलब क्या है, पेशेंट को asthma की शिकायत है। तो ये एक तरह से डायग्नोसिस टेस्ट है, पता लगाने के लिए कि पेशेंट को asthma की शिकायत है या नहीं। अगर मेडिकेशन देने से पहले एक्सहेल कर पा रहा है, नहीं कर पा रहा है, तो इसका और मेडिकेशन देने के बाद कर पा रहा है एक्सहेल, तो इसका मतलब क्या है, पेशेंट को asthma की शिकायत है। ओके, नेक्स्ट इसके बाद और टेस्ट इसमें कौन सा कर सकते हैं, मेथाकोलाइन टेस्ट। मेथाकोलाइन टेस्ट में क्या करते हैं, पेशेंट को मेथाकोलाइन दी जाती है। ये मेथाकोलाइन ड्रग जो दी जाती है तो ये क्या करती है, एलर्जी की तरह काम करती है। ठीक है, तो जैसे ही ये ड्रग दी जाती है तो पेशेंट में ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन की शिकायत होती है, यानी कि जो एयरवेज होती हैं उनमें ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन हो जाता है, यानी नेरो हो जाती हैं ब्रोंक्योल्स। ठीक है, तो अगर ये जो ड्रग दी मेथाकोलाइन और उसके बाद अगर पेशेंट के एयरवे कॉन्स्ट्रिक्ट हो गए तो इसका मतलब सीधा सा ये होता है कि पेशेंट को asthma है। ओके, तो asthma के डायग्नोसिस में मेथाकोलाइन टेस्ट किया जाता है, जिसमें मेथाकोलाइन ड्रग पेशेंट को दी जाती है। ठीक है, ये एक एलर्जी की तरह काम करता है और जैसे ही ये ब्लड में जाता है तो पेशेंट को कंस्ट्रिक्शन की शिकायत होती है, और अगर ऐसा हो रहा है तो पेशेंट को क्या है, asthma है। ओके, नेक्स्ट इसके बाद और डायग्नोसिस कर सकते हैं, लाइक चेस्ट एक्सरे, पेशेंट का एक्सरे करेंगे। दूसरा एलर्जी ब्लड टेस्टिंग करेंगे, यहाँ देखेंगे कि पेशेंट को कौन से एलर्जन से एलर्जी है, क्योंकि नॉर्मली कुछ पर्सनों को स्पेसिफिक एलर्जन से एलर्जी होती है, कुछ को डस्ट से होती है, किसी को पोलन ग्रेन से होती है। ओके, तो इस तरह से उसको आइडेंटिफाई करेंगे कौन से एलर्जन से, तभी पता चल पाएगा कि पर्सन को इस एलर्जन से asthma की कंडीशन है। नेक्स्ट इसके बाद और क्या करेंगे, ABG analysis. Okay, ABG analysis में यानी कि जो ब्लड गैस का जो कंपोजिशन उसको एनालिसिस करेंगे। तो अगर अपन देखेंगे तो इसमें नॉर्मली ऑक्सीजन की कमी हो रखी है, तो एबीजी एनालिसिस में क्या देखने को मिलेगा, एक तो पीएच कम देखने को मिलेगी, CO2 का लेवल बढ़ा हुआ मिलेगा और ऑक्सीजन का लेवल कम मिलेगा। ओके, नेक्स्ट इसके बाद मैनेजमेंट की बात करें तो मैनेजमेंट का जो गोल है asthma में, asthma में जो मैनेजमेंट देंगे उसका मुख्य गोल क्या होना चाहिए, एक तो पेशेंट को बेड रेस्ट प्रोवाइड करना है ज़्यादा से ज़्यादा। ऐसा क्यों करना है, ताकि जो उसकी फिजिकल एक्टिविटी है वो कम हो सके। दूसरा प्रमोट ब्रोंकोडाइलेशन, ब्रोंको जो सॉरी ब्रोंकियल से उनको डायलेट करना है, प्रमोट करना है डायलेशन को। तीसरा रिमूव सीक्रेशन, जो सीक्रेशन अंदर एक्यूमुलेट हो रखे हैं उनको रिमूव करना है। उसके बाद और क्या गोल होगा, प्रिवेंट asthma अटैक, यानी जो फ्यूचर में जो asthma अटैक आ सकते हैं उनको प्रिवेंट करना है, ठीक है। और दूसरा और क्या गोल होगा, मेंटेन नॉर्मल लंग फंक्शन, यानी जो लंग्स के जो नॉर्मल फंक्शन है उनको मेंटेन करके रखना है। और नॉर्मल लंग फंक्शन क्या होता है, गैस एक्सचेंज। ओके, तो अगर वो नॉर्मल चलता रहेगा पेशेंट को नॉर्मली ऑक्सीजन मिलती रहेगी। तो ये इसके मेन गोल है asthma के मैनेजमेंट के। अब अपन आते हैं इसके मेडिकल मैनेजमेंट पे। तो जो मेडिकल मैनेजमेंट होता है asthma का, ये दो कैटेगरी में होता है। एक तो होता है शॉर्ट टर्म मैनेजमेंट, ठीक है, और एक होता है लॉन्ग टर्म मैनेजमेंट। तो शॉर्ट टर्म मैनेजमेंट में तो ऐसी मेडिकेशंस दी जाती है जो जल्दी से काम करे और थोड़े टाइम के लिए काम करे। लॉन्ग टर्म मेडिकेशंस वो होती है जो लंबे टाइम तक काम करती है। ओके, सो सबसे पहले अपन बात करेंगे शॉर्ट टर्म मेडिकेशंस की। तो इसमें फर्स्ट वन आती है ब्रोंकोडायलेटर्स। यहाँ पे जो ड्रग्स यूज हो रही है asthma में वो यही हो रही है कि ब्रोंक्योल्स को डायलेट करना है। जो ड्रग्स ब्रोंक्योल्स को डायलेट करेगी वही यहाँ पे काम आएगी। ओके, सो यहाँ पे पेशेंट को ब्रोंकोडायलेटर्स देनी है जो क्या करेगी, ब्रोंकियल ट्यूब्स को रिलैक्स कर देगी। कैसे करेगी, जो ब्रोंकियल ट्यूब्स में जो स्मूथ मसल्स होती है उनको ये रिलैक्स कर देती है। ओके, नेक्स्ट इसके बाद इसके अंदर जो ड्रग्स आएगी वो दो कैटेगरी में है ब्रोंकोडायलेटर्स में। फर्स्ट वन है शॉर्ट एक्टिंग बीटा एगोनिस्ट। आपने दो मतलब नाम सुने होंगे, एक तो होता है एंटागोनिस्ट और एक होता है एगोनिस्ट। एंटागोनिस्ट ड्रग्स उनको बोला जाता है जो किसी के फंक्शन को प्रिवेंट करे। ओके, किसी पार्टिकुलर थिंग के फंक्शन को प्रिवेंट करे तो वो तो होती है एंटागोनिस्ट। एगोनिस्ट उसको बोलते हैं जो किसी पार्टिकुलर थिंग के फंक्शन को स्टिमुलेट करे।
तो यहाँ पे जो ड्रग दी जा रही है वो कौन सी है, एगोनिस्ट है। और इसके आगे क्या लगा हुआ है, बीटा, यानी जो ब्रोंकियल्स जो मसल्स होती है वहाँ पे बीटा रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं। तो ये ड्रग्स क्या करती है, उन बीटा रिसेप्टर्स को स्टिमुलेट करती है, और जैसे ही बीटा रिसेप्टर स्टिमुलेट होंगे तो ब्रोंकियल्स डायलेट हो जाएगी। ओके, तो ये जो शॉर्ट एक्टिंग बीटा एगोनिस्ट होती है ये क्या करती है, ब्रोंकियल्स को डायलेट करती है। कैसे, बीटा रिसेप्टर्स को स्टिमुलेट करके उनके फंक्शन को बढ़ा के। ओके, नेक्स्ट इसके बाद जो सेकंड जो ड्रग होगी वो होगी एंटीकोलिनर्जिक्स। एंटीकोलिनर्जिक्स वो ड्रग्स होती है जो एसिटाइल कोलिन के फंक्शन को ब्लॉक करती है। अब आपको पता होगा एसिटाइल कोलिन जो है वो एक न्यूरोट्रांसमीटर होता है। ओके, एसिटाइल कोलिन एक न्यूरोट्रांसमीटर होता है जिसका काम क्या होता है, जो नर्व से जो भी सिग्नल्स आते हैं उनको मसल्स तक पहुंचाना, और ये मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन में मतलब फंक्शन करता है। ठीक है, तो ये जो एसिटाइल कोलिन यहाँ पे बीच में न्यूरोट्रांसमीटर्स होते हैं, तो एंटीकोलिनर्जिक्स क्या करती है, इन एसिटाइल कोलिन्स को ब्लॉक कर देती है। अगर ये ब्लॉक हो जाएंगे तो ये नर्व से जो भी सिग्नल्स आ रहे हैं, ठीक है, वो ब्लॉक हो जाएंगे, यहाँ पे ही रह जाएंगे। इस वजह से मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन नहीं होगा और मसल्स में रिलैक्सेशन की कंडीशन हो जाएगी। Okay, so do you understand, ऐसे एंटीकोलिनर्जिक्स क्या करती है, जो एसिटाइल कोलिन पाए जाते हैं मसल न्यूरोमस्कुलर जंक्शन में, जहाँ पे न्यूरॉन्स और नर्व्स और मसल्स आके मिलती है, तो ये एसिटाइल कोलिन क्या करता है, इन न्यूरॉन्स से जो भी सिग्नल्स आ रहे हैं उनको मसल्स तक पहुंचाने का काम करता है और मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होता है। ठीक है, तो ये एंटीकोलिनर्जिक्स क्या करती है, एसिटाइल कोलिन को ब्लॉक कर देती है, जिस वजह से जो भी सिग्नल्स है वो आगे नहीं जा पाते और मसल्स में रिलैक्सेशन की कंडीशन हो जाती है। तो यहाँ पे ये शॉर्ट एक्टिंग ड्रग्स में ब्रोंकोडायलेटर्स है, जो ये दोनों ड्रग्स जो आ रही है इसमें ये दोनों क्या कर रही है, ब्रोंकियल्स को डायलेट कर रही है। शॉर्ट एक्टिंग बीटा एगोनिस्ट तो क्या कर रही है, बीटा रिसेप्टर्स को रिलैक्स कर, मतलब स्टिमुलेट करके मसल्स को रिलैक्स कर रही है, और एंटीकोलिनर्जिक्स एसिटाइल कोलिन को ब्लॉक करके मसल को रिलैक्स कर रही है। ओके, नेक्स्ट इसके बाद बात करें लॉन्ग टर्म मेडिकेशंस में, तो लॉन्ग टर्म मेडिकेशंस में आएगी इनहेल कॉर्टिकोस्टेरॉइड। जैसा कि आपको पता है कॉर्टिकोस्टेरॉइड जो ड्रग्स होती है इनका काम क्या होता है, इन्फ्लामेशन को कम करना। तो ये ड्रग्स का मेन फंक्शन क्या होगा, जो इन्फ्लामेशन हो रखा है एयरवेज में उनको ये रिड्यूस करेगी। ओके, नेक्स्ट इसके बाद जो बात करें तो इसमें आएगी लॉन्ग एक्टिंग में long acting beta agonist. Short acting beta agonist थी उसमें, इसमें लॉन्ग एक्टिंग बीटा एगोनिस्ट, ये भी वही फंक्शन करेगी। ये क्या करेगी, जो बीटा रिसेप्टर्स है उनको स्टिमुलेट करेगी जिससे मसल्स रिलैक्स रहेगी। ओके, नेक्स्ट इसके बाद इसका कॉम्बिनेशन इनहेलर भी होता है, यानी कि जो कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स और जो बीटा एगोनिस्ट है इन दोनों को कॉम्बिनेशन में भी दे सकते हैं। ओके, तो इससे क्या होगा, एक तो इन्फ्लामेशन भी कम रहेगा, दूसरा जो मस, मसल्स है ब्रोंकियोल्स की वो डायलेट रहेगी। ओके, तो ये इसका मैनेजमेंट हो गया। मैनेजमेंट के बाद बात करें मेडिकल मैनेजमेंट के बाद, तो जो ये ड्रग्स होती है उनको एक मीटर डोज इनहेलर से दिया जाता है। आपने देखा होगा जो asthma का पेशेंट होता है उसके पास में एक ऐसा इनहेलर होता है इस तरह का, ठीक है। यहाँ पे जब भी पेशेंट को asthma की आप शिकायत होती है तो वो इसका यहाँ से वो इनहेल करता है ड्रग को, यहाँ पे माउथ को लगा के यहाँ पे, है ना। तो ये ड्रग, ये जो इनहेलर होता है इसके अंदर यहाँ पे जो है, जो ड्रग है वो यहाँ पे लगी रहती है और जैसे ये पंप करता है इसको तो इसमें से बहुत सारी जो है स्प्रेज निकलती है और वो स्प्रेज जो होती है वो पर्सन के माउथ में चली जाती है और जल्दी से इफेक्ट करती है, ठीक है। तो इस प्रकार की जो ड्रग्स है वो इस, इस इनहेलर से दी जाती है, जिसको क्या बोलते हैं, मीटर डोज इनहेलर। ओके, सो ये बात हो गई इसके मेडिकल मैनेजमेंट की। अब बात करें इसके Nursing मैनेजमेंट की, तो इसमें चार डायग्नोसिस है। फर्स्ट वन है ineffective airway clearance related to excessive mucus secretion and bronchoconstriction, यानी कि पहला डायग्नोसिस तो ये आया है कि पर्सन के जो है एयरवे क्लियर नहीं है, ब्लॉक हो रखे हैं। क्यों हो रखे हैं? एक तो म्यूकस का जो है एक्सेसिव सीक्रेशन हो रहा है, दूसरा ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन हो रखा है, इस वजह से एयरवे क्लियर नहीं है। दूसरा कि इम्पेयर्ड गैस एक्सचेंज हो रखा है, यानी गैस का एक्सचेंज नहीं हो पा रहा है। क्यों नहीं हो पा रहा है? इन्फ्लामेशन की वजह से। थर्ड वन जो डायग्नोसिस है वो है एक्टिविटी इंटॉलरेंस, यानी पर्सन एक्टिविटीज़ अपनी नॉर्मल जो एक्टिविटीज़ है वो नहीं कर पा रहा है। क्यों नहीं कर पा रहा है? ब्रीथिंग की वजह से। नॉर्मली ब्रीथिंग या गैस एक्सचेंज उसको नहीं मिल, सॉरी नॉर्मली उसको ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही, इस वजह से वो अपनी एक्टिविटी नहीं कर पा रहा है। और फोर्थ डायग्नोसिस क्या होगा? Knowledge deficient related to treatment, यानी पर्सन की अगर जो नॉलेज डेफिशिएंसी है ट्रीटमेंट को रिलेटेड, तो वो एक और डायग्नोसिस यहाँ पे हो सकता है। तो अब अगर जो ये चार डायग्नोसिस है इनकी अपन एक एक करके बात करें तो फर्स्ट वन जो एयरवे क्लियरेंस वाला डायग्नोसिस, उसके लिए क्या क्या इंटरवेंशंस देनी होगी। फर्स्ट वन तो होगा कि पेशेंट को एक्सप्लेन करना है किसके बारे में, कंट्रोल कफिंग के बारे में, ठीक है। जो कंट्रोल कर पेशेंट को ऐसे बोलना है कि आपको टाइम टू टाइम कफिंग करनी है। इससे क्या होगा, क्या रिजल्ट होगा इससे कि जो मतलब जो म्यूकस जो अंदर जमा हो रखा है वो कम होगा, उसका जो एक्यूमुलेशन हो रखा है वो रिड्यूस होगा। जैसे जैसे कफिंग करेगा तो वो म्यूकस बाहर आता जाएगा। ओके, सेकंड वन क्या बोल इंटरवेंशन क्या होगी कि पेशेंट को एडवाइस देनी है कि आप ब्रोंकोडायलेटर्स लें, ठीक है, जब भी आपको रेस्पिरेशन में दिक्कत हो, यानी कि पर्सन को एडवाइस देनी है कि जब भी आपको सांस लेने में प्रॉब्लम हो तो आपको ब्रोंकोडायलेटर ड्रग लेनी है। इससे क्या होगा, जो ब्रोंक्योल्स है वो डायलेट हो जाएगी। ओके, नेक्स्ट और इंटरवेंशन क्या देनी है, पेशेंट को एडवाइस देनी है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है, यानी ड्रिंक करना है प्लेंटी ऑफ वाटर। क्यों? जिस इसलिए करना है ताकि जो स्पूटम अंदर बन रखा है वो लिक्विड फॉर्म में रहे, ठीक है।
इससे क्या होगा, जैसे मतलब स्पुटम लिक्विड फॉर्म में रहेगा तो बाहर आता रहेगा और अगर लिक्विड फॉर्म में नहीं रहेगा तो अंदर जमा हो जाएगा। इसलिए पर्सन को बोलना है टाइम टू टाइम पानी पीते रहें। नेक्स्ट इंटरवेंशन और क्या बतानी है कि पेशेंट को बताना है किसके बारे में, proper technique for inhalation of medication to develop maximum effect of drug. Patient को जब वो ड्रग लेता है तो उसके लिए प्रॉपर इफेक्टिव टेक्निक बतानी किस तरह से आपको ड्रग लेनी है, इनहेल करनी है। इससे क्या होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है ड्रग का इफेक्ट होगा। ओके, सो ये फर्स्ट वन डायग्नोसिस हो गया एयरवे क्लियरेंस वाला, जिसके लिए इंटरवेंशंस हो गई। सेकंड वन जो डायग्नोसिस पे अगर बात करें तो वो है इम्पेयर्ड गैस एक्सचेंज, यानी पेशेंट के एक्सचेंज गैस का नॉर्मली नहीं हो पा रहा है। क्यों नहीं हो पा रहा है? इन्फ्लामेशन की वजह से, सॉरी। तो इसके लिए क्या क्या इंटरवेंशंस होंगी? फर्स्ट वन होगा पेशेंट को एडवाइस देनी है कि आपको भीड़ भाड़ वाले इलाके में नहीं जाना है, किस लिए? इन्फेक्शन को रोकने के लिए। ओके, दूसरा पेशेंट को इंकरेज करना है किसके लिए? रेस्ट के लिए, कि आप इनफ नॉर्मली रेस्ट करें ताकि आपकी ऑक्सीजन की जो डिमांड है वो कम रहे, ऑक्सीजन डिमांड नहीं बढ़े। और क्या बोलना है कि एडवाइस देनी है पेशेंट को कि आप जो अपनी मेडिकेशन आपको बताई गई है वो प्रॉपरली लें टाइम टू टाइम। ओके, और इसके बाद और क्या बताना है, पेशेंट को इंकरेज करना है किसके लिए? डीप स्लो और purse purse slipping sorry purse lip breathing. ये क्या होती है, इसमें पेशेंट को बोला जाता है कि आप जो अपने दोनों लिप्स है उनको बिल्कुल क्लोजली बंद करके और इससे जितना हो सके आप सांस को अंदर बाहर करें। इससे क्या होगा कि पर्सन को प्रेशर के साथ अंदर एयर जाएगी और प्रेशर के साथ एयर बाहर आएगी। इससे क्या होगा, पेशेंट की जो ब्रीथिंग है वो डीप होगी और रेस्पिरेशन में इम्प्रूवमेंट होगा। ओके, थर्ड डायग्नोसिस है एक्टिविटी इंटॉलरेंस, यानी पर्सन जो है नॉर्मली अपनी एक्टिविटीज़ नहीं कर पा रहा है ब्रीथिंग के इनएफेक्टिव की वजह से। तो इसमें पेशेंट को क्या क्या इंटरवेंशन बताएंगे। पहला, पेशेंट को बोलना है कि suggest patient to take sufficient rest and sleep daily for four to six hour, यानी पेशेंट को बोलना है कि आप जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा आराम करें, सोएं, कितना, चार से छः घंटे तक डेली। नेक्स्ट इंटरवेंशन क्या होगी कि पेशेंट को एडवाइस देनी है कि आपको वेल बैलेंस डाइट लेनी है और अपना न्यूट्रिशनल जो इंटेक है उसको इम्प्रूव करना है। ऐसा क्यों करना है? क्योंकि पेशेंट को फैटिगनेस हो रखी है। ओके, वो अपनी एक्टिविटी नॉर्मली नहीं कर पा रहा, तो पेशेंट बोलना है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी डाइट लें ताकि आपकी जो हेल्थ है वो नॉर्मल रहे, बिगड़े नहीं। ओके, नेक्स्ट इसके बाद और क्या डायग्नोसिस इसमें, सॉरी इंटरवेंशन इसमें होगी कि advice to avoid excessive hot and cold fluids and food which may irritate mucous membrane, यानी पेशेंट को एडवाइस देनी कि आप इस तरह ना तो ज़्यादा ठंडा ना ज़्यादा गर्म, इस तरह का फ्लूइड आप नहीं लें। इससे क्या होगा कि इस तरह के फ्लूइड क्या करते हैं, पेशेंट की म्यूकस मेम्ब्रेन को इरिटेट करेंगे और इस वजह से Asthma के अटैक आने के चांस होंगे। इसलिए पेशेंट को बोलना है कि आप ज़्यादा ठंडा या गर्म नहीं खाएं। उसके बाद पेशेंट को क्या बोलना है कि आपको ईट स्लोली ईट करना है, यानी धीरे धीरे खाना चबा के खाना है। ओके, और लास्ट वन इसके बाद जो डायग्नोसिस है वो है नॉलेज डेफिशिएंट। अगर पेशेंट की या फैमिली मेम्बर्स उनकी नॉलेज इस ट्रीटमेंट को लेके अगर कम है तो उनको नॉलेज प्रोवाइड करनी है, तो उसके लिए क्या क्या इंटरवेंशन यहाँ पे देखने को मिलेगी। Educate patient about medication dose route and technique, यानी पेशेंट को जो भी मेडिकेशन से उनके बारे में बताना, उनके डोज के बारे में बताना है, कैसे उनको लेना है, उनके रूट के बारे में और टेक्निक के बारे में समझाना है। उसके बाद और क्या इंटरवेंशन देखने को मिलेगी, advice to limit the activity and reduce work time to prevent dyspnoea, यानी पेशेंट को बोलना है कि आप जो फिजिकल एक्टिविटी कर रहे हैं उसको एक लिमिट टाइम के लिए करना है। इससे क्या होगा कि आप जितना कम काम करेंगे, जितना अपनी मसल्स को कम यूज़ लेंगे, उतना आप में डिस्निया होने के चांस कम होंगे। क्यों? क्योंकि जितना हम ज़्यादा एक्टिविटी, फिजिकल एक्टिविटी करते हैं तो हमारी ऑक्सीजन की जो डिमांड है वो बढ़ जाती है। ओके, तो अगर पर्सन कम काम करेगा तो उसकी ऑक्सीजन डिमांड भी कम रहेगी। ओके, नेक्स्ट इसके बाद और क्या डायग्नोस सॉरी इंटरवेंशन होगी यहाँ पे, do not stop physical activity but avoid heavy exercise, यानी पेशेंट को ये एडवाइस देनी है कि आप बिल्कुल भी फिजिकल एक्टिविटी को रोक मत दीजिए, बट हैवी एक्सरसाइज ना करें। आपको थोड़ी बहुत एक्टिविटी आप फिजिकल एक्टिविटी कर सकते हैं, बट हैवी एक्सरसाइज नहीं करनी है। ओके, सो ये इसके डायग्नोसिस की बात हो गई नर्सिंग मैनेजमेंट की। तो अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, आप मुझे फीडबैक दीजिए ताकि मुझे पता चले कि यहाँ पे क्या कमी है। Okay, thank you.